हरो दोस्तों मेरा नाम है अंकित आप देख रहे हैं इस्टी पाउर पाइंट यूटूब चैनल दोस्तों एक नए वीडियो में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम भाप करने वाले यूपी पॉटेंगी फॉर्स्ट इयर के सिकंड समेश्टर इलेक्रिकल मेरिकनि नहीं से याब लेक केमिकल ईलेक्र्टॉनिक सितनी विशारी प्रांचे दोस्तों किसी लिगूप में इलेक्रिकल का सब्जयक्त आप में होगा ही वीडियो आप पने बहुत इंपर्णिट है आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं कि या मैग्निक सर वर्सेस इलेक्टिक सर्कृट जो होती है बहुत इंपबर्ट टापिक है दोस्तों एक दो नमबर नहीं पूरे पांच नमबर यहां से मिलने वाले है वीडियो श्किप करके देखो गयार तो पूरी जाहर करी नहीं मिल पाए कि यह चोटी सी भात आने कि आपको क्योंकि यह व पर दिश्ट करेंगे यानि अंतर देंगे हम आपको मैग्नेटिक सर्किट और इलेक्टिक सर्किट में क्या अंतर है वीडियो नमबर 18 है आज की वीडियो में बहुत महत्कूर टॉपिक पर बात करने वाले हैं दोस्तों परिच्छा के दिश्ट से तथा सेलबस के अकॉर्डिंग ये महत्कूर टॉपिक हैं क्योंकि दोस्तों आप पिछले इयर्स का बोर्ड पेपर अगर उठा कर देखते हो तो वहाँ पर एक कोश्चन आपको मिल जाएगा लिखने को देखें दोस्तों यहां पर जो मैं आपको बताने वाला हूं मैगनेटिक सर्किट इलेक्टिक का समानता है फिर बताएंगे असमानता लेकिन दोस्तों अगर पेपर में आ जाता है शिर्फ तुलना करने को अगर समानता कर आदार चाहिए तो समानता वह लिग देना अगर है और पूंच का पूरी पूंच का आता है यहां से question तो इसलिए बहुत important है समझ लो क्या होता है पहले थोड़ा सा basic समझ लो देखे सबसे पहले electric circuit क्या होता है ऐसा परिपत यानि ऐसी circuit जिसमें बिद्दुध धारा प्रवाहित हो electric current flow होती है उसे हम बिद्दुध परिपत कहलाता या बिद्दुध परिपत कहते हैं द प्लक्स प्राइट होंगे magnetic circuit बस अंतर इतना है दोस्तों अब देखिए यह चीज दोस्तों आप जब लिखेंगे यह दोस्तों यह नहीं कि अलग चीज में बता रहा हूं यहां हमने अलग topic में कर दिया ताकि आपको समझ में जाए लेकिन दोस्तों जब आप इसको इस तरह से मतलब करके करेंगे इधर एक तरफ लिखेंगे एक तरफ मैगनेटिक सर्कीट तो उसमें एक तरफ यह वाला लिख देना दूसरी यह तरफ ताकि आपके यहां से एक पॉइंट बढ़ गये आपको याद भी हो गया होगा यार सोचो कितना अच्छा हो गया अब देशतों समानता हैं इंग्लिस में बोलते हैं similarities क्या दोनों में समान क्या क्या है तो अगर कुछ नहीं पूछेगा तो कुल लिख देना मतलब जितना आप अलग अलग भी करके लिख देना तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है लेकिन लिखना है सब जितना कोसिस करो ज्यादा ज् मिलेंगे आपको 10 से 15 पॉइंट सबको लिख देना है ताकि आपको यहां से पेपर यार अगर एजामनत कम भी करना चाहे ना तो भी कम ना कर पाए तो देखो यार इलेक्टिक सर्कुट एक तरफ दूसरे तरफ मैगनेटिक सर्कुट होगा तो क्या क्या समान देखे इलेक् मैगनेटिक सर्कुट होती है इसमें यमेफ होता है और इसका मातरक दोस्तों बोल्ट होता है जबकि दोस्तों मैगनेटिक सर्कुट में यमेफ होता है यहां इसका मातरक एंपियर टर्न होता है और दोस्तों हम लोग यह में फीजिकल टू आई यार या तो कहें फीजिकल ट करन्ट का जो विरोध होता है वह परतिरोध करता है और इसका मात्रक ओम होता है जबकि दोस्तों मैगनेटिक सर्किट में चुम्ब की फ्लक्स का जो विरोध होता है वह परतिष्ठाम रिलेक्टेंस करता है और विरोध रिलेक्टेंस करता हो इसका मात्रक वन अपान हिनरी या एंपियर टर्न प्रती बेवर होता है दोस्तों अब यहां पर जो अगला जो टॉपिक साथा जो कंडिशन होती है वह है पांसवा पॉइंट की जो करंट होती है आई इस उकल टू जैगा जो कि यहां से बिल्कुल निक हो जाएंगे कुछ और भी सिमिलर्टी है गाईस उसको आप समझ लीजिए कौन-कौन सी और सिमिलर्टी है देखिए जो सिक्स नमबर पॉइंट है वह आर इस इकल टू रो यलवाई यह होता है जब कि यस इस इकल टू वन अपान मिजरो मिवार यलवाई यह होता है जो दो मीटर प्रति हेंरी होता है ठीक है और दोस्तो चालकता देखिए चालकता इस इकल टू वन अपान प्रतिश्थम मतलब यहां पर पारे गमता इस इकल टू वन अपान यस हो जाएगा जो दोस्तों चालकता होती है इसका मात्रक महों प्रतिमीटर होता है जबकि पारगमता का मात्रक हेनरी प्रतिमीटर होता है दोस्तों देख सकते हो कि 9 पॉइंट तो यह हो गई और 2 पॉइंट से हमने यह बताया था एक तो फीगर वाला और दूसरा दोस्तों हमने यह बताया था कि आपको पता है थेयरी में उतने नमबर कहां मिलते हैं पांच में पांच तो इस कांट से अगर पूरा लिख देगो है कम करना विचाए तो ओल्ली आधा नमबर कम कर सके ठीक है लेकिन वैसे कोशिस करेगा जब देखें को यह भी 15 अंदर लिखें आसमोश तो पूरा नमबर देदिया जाए अगला देखें आसमानता यानि डिस सिमिलर्टी क्या है इसमें एक तरफ इलेक्टिक सर्कुट बिढ़ाएंगे दूसरे तरफ मैगनेटिक अगर नहीं दिया तो दोस्तों यह साम मत करना सीधे लिख दिना या ऐसे भी लिखोगे तो भी नमबर मिलेगा तो अब देखें जो हमारी एलेक्ट्रिक सर्कुट होती उसमें रजिस्टेंस के कारण का इस उसमा का ब्याय होता है जबकि मैगनेटिक सर्कुट में कोई उसमा की हानी नहीं होती देखें वाई जो होता है दोस्तों बिद्दूत का सबसे अच्छा कूचालक होता है जबकि दो कि ह दोस्तों यहाँ पर इसमें अगला मेगरेंट में इसमें चुम्ब की मंदायन जैसे यानगी हिस्टियन सीज्टा गटना नहीं होती दोस्तों मंदायन जैसी घटना होती है पाचमा पाइंट दोस्तों है कि यह यम्यफ हटा लेने पर बिद्दुधारा का मान तुरंथ सुनने हो जाता है जब कि दोस्तों यम्यफ को हटा लेने पर पदार्थ पूरत बीचुम्बकित नहीं होता है जब कि क्योंकि उसमें कुछ आवसिष्ट चुम्बकत रह जाते हैं कुछ चुम्बकत का गुड़ रह जाता है अब देखिए अगली पॉइंट है कि बिद्दुध परिपत के द्यान देगा बिद्दुध परिपत में प्रतिरोध के कारण उड़ जाब होती है जब कि दोस्त सिक्स हो गएं डिस्मिलेर्टी में यानि पूरेट 17 पॉइंट हो गएं अगर आप 17 पॉइंट या तो यार भूल भी जाते हो तो अल्मोष्ट कुल मिला जूला करें अगर 12 या 13 पॉइंट याद किरोगे तो यार बहुत है क्योंकि 7 पॉइंट आप एक तरफ लिग देंग इस तरीके से आज की इस वीडियो में आपने बहुत महत्पू टॉपिक के बारे में जाना आज की जो वीडियो लिक्चर थी आपको पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए नए हो तो हमारी यूटूब चनल को सस्क्राइब कर लिजिए क्योंकि हम इ झाल